हेलो गैस वेलकम तो फिनोमनल और गैस इस वीडियो हम डिसकस करने वाले हैं फिजिक्स के ऊपर कोश्चन सरी जो कोश्चन इंपोटेंट रहेंगे आने वाले एक्जाम्स के लिए जैसे के एक्जाम हो गया सीजियल 2018 के लिए और बीडियो एक्जाम्स होगा ब्लेज डफलमेंट ऑफीसर एक्जाम और रेलबे एक्जाम्स इसे ग्रूप डी एलपी टैकनीसियन के एक्जाम होगे तो यह कोश्चन इंपोटेंट रहेंगे इन एक्जाम्स के लिए तो इस कोश्चन सीरीज में मैं 100 करूंगा तो यह कोश्चन सीरीज का फर्स्ट पार्ट है पार्ट फर्स्ट करेंगे इस कोश्चन सीरीज का हम और इसमें 100 कोश्चन करूंगा जो टोटली बेश्ट होंगे फिजिक्स के और यह कोश्चन आ भी चुकी है और आने का चांस बनता है इन कोश्चन का तो देखत पर तीन question और बनते हैं वो भी मैं इसी में discuss करूँगा तो आप वीडियो को अच्छे से देखिए पूरा तो देखते हैं पहला question किया था light air is a unit of तो light air किस चीज की unit है time की है क्या light की है intensity of light की है यह distance की है तो जो light air होती है वो distance की unit होती है और यह distance होती है मतलब जो sun और अर्थ की distance होती है बीच की दूरी यह सब नापने के लिए light air unit का probe किया जाता है लेकिन एक अपने नाम सुनाओगा पारसेक यह भी distance की ही unit होती है distance की ही unit होती है बट यह astronomical distance होती है astronomical distance तो उसमें यह अगर यह question अगर पारसेक करके पूछता है question तो वो astronomical distance करके option देगा और अगर light air करके पूछत थो खाली वो distance दे रखा होगा तो यह दोनों यह distance की unit होती है बस वो पारसेक होता है वो astronomical distance होती है और मैं कुछ और बता दू nhất year की बात करें तो 1 light year is equal to होता है 9.46 into 10 to power 15 meter तो इस चीज को भी ध्यान रखें ये भी question जैसे पूर सकता है या कुछ भी आ सकता है लिखके तो इस चीज को भी ध्यान रखें कि 1 light year is equal to होता है 9.46 to 10 to power 15 meter and question number second की तरफ बढ़ते हैं देखते हैं क्या है 1 astronomical unit is the average distance between जो 1 astronomical unit होती है वो किस के बीच की दूरी का औसत होती है तो वो earth and sun के बीच की होती है क्या earth and the moon and Jupiter and the sun या Pluto and the sun तो वो distance होती है जो 1 astronomical unit is the average distance between तो हमारा first option करेक्ट होगा earth and sun के बीच की distance होती है जिसे मैंने आपको बताया कि ये मतलब पारसेक तो ये earth and the sun की बीच की average distance होती है तो द्यान रखेंगे इस चीज को 1 astronomical unit is the average distance between earth and the sun and next question देखते है question number third which of the following is a vector quantity तो इसमें से हमें बताना है कौन सी vector quantity है और कौन सी scalar quantity अगर हमें ये दोनों के बारे में पता होगा कौन सी vector quantity होती है, कौन सी scalar quantity होती है तब ही हम ये question कर पाएंगे तो firstly मैं आपको बता दूँ इस question का answer होगा momentum तो which of the following is a vector quantity momentum vector quantity होती है तो इसको ध्यान रखेंगे momentum vector quantity होती है अगर मैं यहाँ note करा दूँ आपको अगर आप vector quantity और इदर लिख लें हम scalar quantity अगर आप इन्हें note भी करना चाहें तो note कर सकते हैं vector quantity में आता है displacement velocity acceleration force weight moment momentum और electric field और vector quantity scalar quantity की बात करें तो scalar quantity में होता है length distance mass time area volume work power energy temperature speed pressure आप इन्हें नोट कर लीजिए ये इस तरह की question बनता रहता है एक सर ये पूछा जादा है कि कौन सी scalar quantities है चार option दे देगा उसमें बैक्टर होंगी तीन और एक स्केलर होगी तो इस तरह से question पूछा ये यार मैचिंग में question पूछ लिया जाता है एक जिमनाश्ट है कोई भी परसन जिमनाश्ट को चोड़ो अगर कोई भी परसन एक rotating stool पर खड़ाया गए किंडल गेंट अगर जो स्कूल होते हैं वह लग छोड़े बच्चों के लिए तो उस पर घूमने वाला एक खेलने के मैदान में होता है उस पर अगर वो घूम रहा है उस पर बंदा खड़ा है तो इस question में क्या करा है standing on a rotating stool with his arms state उसके हाथ फैले हुए है and suddenly lower से जाम अगर अचानक से वो हाथ नीचे कर लेता है तो जो उसकी speed थी स्टूल की घूमने की क्या उस पर क्या फर्क पड़ेगा तो देखते हैं पहला option क्या his angular velocity decreases उसकी velocity कम हो जाएगी घूमने की या his angular velocity remains constant same रहेगी या his angular velocity increases या बढ option होगा his angular velocity remains constant अगर वो हाथ को फैलाए ही रहता तो दीरे-दीरे उसकी angular velocity कम हो जाती लेकिन अचानक उसने हाथ नीचे कर लिए तो velocity constant रहेगी और इसी तरीके से कोशन बनता है कि कोई rotating stool है और उस पर बंदा खड़ा है तो वो उस stool को रोकने के लिए क्या करें कि मतलब जो rotating wheel है वो दीरी-दीरे कम हो जाए तो उसमें option दे रखा होगा stage hand तो वो option stage hand वो अगर वो हाथ अपने फैलाए तब ही वो stool रुकेगा उससे angular velocity दीरी-दीरे कम होती जाएगी तो यह भी question बनता है इसको भी ध्यान रखें and next question देखते है नौ question no 5th satellite having the same orbital period as the period of rotations of the earth about its own axis satellite होते है जो अर्थ के तरह ही बिल्कुल मतलब rotate करते है orbital period same orbital period होता है और period of rotation the earth about its own axis खुद की own axis पे तो वो कौन से satellite होते हैं जो अर्थ के चारों तरब गूमते हैं तो वो जीव stationary satellite होते हैं कौन से होते हैं जीव stationary satellite तो इसको भी ध्यान रखेंगे यह question भी बहुत बनता है and next question देखते है question no 6th bird is sitting in a wire cage तार के पिंजरे में बंद है एक sitting bird bird बैठी है which is hanging from a spring spring balance से जो slender बगरन आपने के लिए जो slender होते हैं लटकाने के लिए तो वो जो spring balance होता है इस तरह से तो उससे जो bird cage है वो लटका हुआ है if the bird starts flying inside the cage अगर जो bird है उसके अंदर उड़ने लगे तो reading of the spring balance पे क्या फर्क पड़ेगा तो remains unchanged रहेगी क्या be less than earlier कम हो जाएगी या be more than earlier बढ़ जाएगी या none of these कोई भी option नहीं तो हमारा answer क्या होगा be less than earlier जो पहले balance जो weight बता रहा था उससे कम हो जाएगा क्योंकि जो अगर पंची उड़ने लगेगा तो उसका और cage का और उसका कोई connection नहीं रहेगा जिसकी वज़े से जो weight होगा वो कम हो जाएगा और जिस तरह से उसका जो balance वो कम दिखाने लगेगा be less than earlier तो हमारा be option correct होगा and next question देखते हैं question number seven a liquid drop attains spherical shape इसमें मैंने तीन question add किये हैं ये question एक question सिर्फ इतना पूछा जाएगा दूसरा question सिर्फ इतना पूछा जाएगा और तीसरा question सिर्फ इतना पूछा जाएगा और तीनों का answer same होता है मैं तीनों को add कर दिया हूँ तो आप liquid drop attains spherical shape जो liquid होता है कि drop होती है बूंद होती है वो spherical shape attend कर लेती है यह contact and occupy minimum area करती है और insect can move on the surface जो insect होते हैं कीड़े होते हैं वो पानी की सतय पे बैठ पाते हैं या ओड पाते हैं जैसे मच्छर हो गया वो पानी की सतय पे बैठ पाता है तो वो किस कारण पर सोता है surface of butter due to तो वो किस बज़े से होता है वो surface tension की बज़े सोता है यह property होती है बाटर की यह liquid की तो क्या होगा हमारा answer surface tension अच्छा question मैं तीनों question तीनों तरीके से पूछा जा सकता है यह question तो तीनों को चीजों को ध्यान रखें सबकान से surface tension नहीं होगा and next question देखते है यह the velocity of wind is measured by तो जो velocity होती होती है wind की वो किस instrument से measure की जाती है तो हमारा answer होगा animometer animometer से measure करते है wind of velocity velocity of wind बट योडियो मेंटर से क्या measure करते है पुलेरी मेंटर से क्या measure करते है यह भी देख लीजिए यह भी question पूछे जा सकते है तो योडियो मेंटर को यूज करते है volume of gases नापने के लिए volume of gases और पुलेरी मेंटर को यूज करते है एंगल of rotation मेजर करने के लिए एंगल of rotation और इस पैरो मेंटर को यूज करते है एर कैपसिटी ओफ लंक्स तो मेजर एर कैपसिटी ओफ लंक्स इस पैरो मेंटर को यूज करते है पुलेरी मेंटर को यूज करते है मेजर एंगल of rotation और यूडियो मेंटर को यूज करते है एंगल of rotation को पुलेरी मेंटर से एर कैपसिटी ओफ लंक्स को इस पैरो मेंटर से एंड नेक्स कोशन देखते हैं कोशन नमबर 9 अरलियस्ट थर्मोमेटर वाज डिसकवर्ड वाई तो जो थर्मोमेटर था वो किस ने डिसकवर किया था वो गैलीलियो ने डिसकवर किया था तो हमारा correct option गैलीलियो होगा बट एवेङलिस्ट टोरी सली ने क्या डिसकवर किया था बार्टो लोमियो क्रिश्टो फोरी ने क्या डिसकवर किया था एलेकजिंडर डैवेउन ने क्या discover किया था ये भी आप देख लिए एबेंजे लिस्टर टोरी सेली ने वारोमीटर discover किया था जिसे हम pressure नापने के लिए यूज़ करते हैं यूज़ फोर मेजरिंग प्रेशर और ब्रोटो लोमियो क्रिश्टो फेरी ने प्यानो discover किया था प्यानो और इलेक्शन डेवेन ने harmonium discover किया था हर्मोनियम तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ये भी क्या पूछे जा चुके हैं कि ब्रोटो लोमी ने क्या discover किया था ये पिछली last time MTS में पूछा जा चुका है और गैलीलीनी ने तो thermometer discover किया था था तो आप इन चीज़ो को भी ध्यान रखें and next question की तरफ बढ़ते है question number 10 gas thermometer are more sensitive than the liquid thermometer जो gas thermometers होते है वो ज़्यादा sensitive होते है as compared to liquid thermometer liquid thermometer की compression में gas thermometer are more sensitive because the gases क्योंकि gases have the low specific heat क्योंकि gases की specific heat low होती है इसलिए gas thermometer are more sensitive तो हमारा correct option क्या होगा first option a option have low specific heat क्योंकि gases की specific heat low होती है तो इस बज़े से gas thermometers are more sensitive than the liquid thermometer and question number 11 की तरफ बढ़ते है देखते हैं क्या है a circular disc और copper एक circular disc जो copper की है है जो symmetrical hole at the center center पर उसके छेद है the disc is uniformly heated अगर डिस्क को लगातार गरम किया जाए uniformly गरम किया जाए heat किया जाए the diameter of the hole will तो diameter होगा जो diameter होगा hole का वो बढ़ जाएगा कम हो जाएगा या सेम रहेगा यह question पूछा गया है तो जो diameter of the hole होगा वो बढ़ जाएगा, increase होगा तो हमारा correct option क्या है एक जो जो छेद होगा वो बढ़ जाएगा and question बहुत पर पूछा जाता है पूछा जा चुका है तो यह important है question इसको ध्यान से देखें और यह इसको ध्यार याद रखें कि जो circular dix of a copper है जो symmetrical hole at its center the disc is uniformly heated the diameter of the hole will increases and question number 12 देखते है a liquid's initially contacts when cooled down to 4 degree centigrade मलब जो 4 degree centigrade से down में जो liquid को cool किया जाता है तो वो contacts होता है but on further cooling लगे और उसके बाद जो cooling करते है down to 0 degree centigrade 0 degree centigrade से नीचे it expands the liquid is तो वो कौन से liquid है जो अगर हम 4 degree से नीचे उसको cool करें तो वो contacts होता है सुकुडता है इस starting में लेकिन जब हम 0 degree के नीचे पहुंचते है तो वो further expand होता है बाद में बढ़ता है तो वो कौन से liquid है तो वो liquid होगा water तब भी देखा होगा मतलब जहां जिसे ठंड ज़्यादा पढ़ती है polar regions में वहाँ पर जो pipelines होती है वो फट जाती है ठंडों में ज़्यादा ठंडों में तो यही कारण होता है कि मतलब जो water होता है उसको ज़्यादा cool किया जाता है मतलब 4 degree से नीचे temperature हो जाता है तो वो जो water होता है cool किया वो expand होता है इस वज़े से pipelines फड़ जाती है तो वो कौन सा liquid है वो water ही है and question number 13 देखते है next question a large iceberg melts at the base but not at the top because a large iceberg melts at the base but not at the top तो यह question मैं आपको समझाना चाहूँ जैसे वर्फीले एरिया होती है जैसे कस्मी ले ले तो वर्फ तो उपर तो वर्फ जमी होई होती है बट अगर उसके नीचे देखें तो पानी होता है तो यह question पूछ रहा है a large iceberg melts at the base नीचे तो पिगला होता है but not at the top तो नीचे नहीं उपर नहीं पिगलता है तो वो किस कारण बस होता है the base of iceberg remains in environment condition कोई मतलब नहीं बनता है इस option का ice at the base contains employees इस option का भी कोई मतलब नहीं बनता और ice at the top is different kind इस option का भी कोई मतलब नहीं बनता तो जो हमारा correct option होगा वो C होगा higher pressure at the base lowers the melting point जो pressure होता है वो नीचे जादा होता है जिस बज़े से temperature low हो जाता है base lowers the melting point जो melting point होता है वो low हो जाता है जिस बज़े से ice मतलब नीचे पिगली होई रहती है और उपर जम्य होई रहती है तो यह कारणा होता है तो इस चीज को भी ध्यान रखें and next question देखते है question number 14 the pressure exerted by a 760 mm column of mercury at 0 degree centigrade is known as तो वो क्या कहेंगे उसको उसको कहेंगे बनबार तो बनबार pressure होता हो pressure की unit होती है बार तो the pressure exerted by a 760 mm column of mercury at 0 degree centigrade is known as बनबार यह question पूछा जा चुका है द्यान रखें इस question को पूछा जा सकता है next question देखते है question number 15 the lowest temperature is recorded जो सबसे low temperature होता है वो किस से record किये जाते हैं किस से ना पे जाते हैं किस से measure किये जाते हैं the lowest temperature is recorded by mercury थर्मोमेटर minimum reading thermometer नहीं ये भी option नहीं है maximum reading thermometer ये भी option नहीं बनता तो हमार जो correct option है वो क्या है alcohol thermometer alcohol thermometer से ना पे जाते हैं जो temperature lowest temperature होते हैं वो alcohol thermometer यूज किये जाता हैं इनको ना पने के लिए जो temperature lowest होते हैं and question number 16 तेखते हैं, which one of the following thermometer is known as pyrometer, कौन से thermometer को हम pyrometer कहते हैं, thermoelectric thermometer होते हैं, क्या जिनने हम pyrometer कहते हैं, gas thermometer को pyrometer कहते हैं, या liquid thermometer को pyrometer कहते हैं, तो ये तीनों option नहीं बनते हैं, हमारा correct option radiation thermometer होगा, radiation thermometer is known as pyrometer, इसे ही pyrometer कहते हैं, और ये higher temperature के लिए use होता है, higher temperature के लिए use करते हैं, pyrometer के लिए, इसको भी ध्यान रखें, ये भी question पूचा जा चुका है, और पूचा जा सकता है, and next question की तरफ बढ़ते हैं, question number 17, babes which do not require any material medium for its propagation, अपने propagation के लिए कोई भी medium की आवज सकता नहीं है, तो वो कौन सी babes होती हैं, वो electromagnetic babes होती हैं, जिनको कोई propagation के लिए कोई material की आवज सकता नहीं होती है, तो वो कौन सी होती है, electromagnetic babes होती हैं, तो अच्छा कुर्सा नहीं इसको ध्यान रखी हैं, आप ही सकता है, question number 18 देखते हैं, instruments used to study the behavior of vibrating string, तो जो vibrating string होती है, रस्य होती है, या string होती है, जो guitar में होती है, तो उनकी जो behavior, study the behavior of vibrating string, तो उस behavior को पढ़ने के लिए कौन सा instrument यूज करते हैं, तो उस instrument को कहते हैं, सोनो मीटर, सोनो मीटर को यूज करते हैं, vibrating string की behavior को पढ़ने के लिए, तो इसको ध्यान रखें, and hygrometer से सभी जानते हैं कि humidity नापी जाती है, तो major humidity और barometer से pressure, और say intensity या density of water नापने के लिए आता है, hydrometer, और इससे humidity नापने हैं, hygrometer से और barometer से pressure, और तो ये चीज भी जान लेजिए, मतलब hygrometer से humidity मेजर की जाती है, सोनो मीटर से तो हमारा जो question वो vibrating string का behavior और barometer से pressure, hydrometer से density of water, and question number 19 देखते हैं, when light babes pass from year to grass, जब light babes pass होती हैं, year से grass में the variable affected are, तो जो the variable affected are, तो कौन-कौन से variables मतलब change होते हैं, तो पहले मैं light babes के बारे में बता दूँ, कि light babes में frequency होता है, वो unchanged रहता है, उस पे कोई फरक नहीं पड़ता, और babe length, babe length और velocity change होती है, तो इससाब से देख लिए frequency तो unchanged रहेगी, तो पहला option तो बनता नहीं है, second option भी नहीं बनता है, क्योंकि frequency change दिखा रहा है, और third option भी नहीं बनता, तो हमारा correct option क्या होगा, d होगा, babe length and velocity change होता है, और frequency remains unchanged, and question number 20 देखते हैं, which of the following types is used by computed tomography, employed for visualization of the internal structure of human body, question को गुमा फिरा के English में बोला गया है, बच इसका meaning यहीं कि मतलब किस चीज को यूज करते हैं, बोड़ी की जो अंदर के parts देखने के लिए, तो सभी जानते हैं, x-rays को यूज करते हैं हम लोग, जब हमें अंदर कोई body pass मैंज़े, kidney का कराते हैं, x-ray, तो यह चीज अंदर के जो parts देखने के लिए, x-ray ही कराते हैं, तो option होगा, correct option होगा, x-rays, और ज़्यादा question की language पर ना जाया है, मतलब वो यही कहना चाहा है कि किस चीज को यूज करते हैं, तो x-rays होता है वो, and question number next देखते हैं 21st, if a boy is sitting in train, which is moving at a constant velocity, this question को दो तरीके से पूछा जाता है, दो तरीके से पूछा जाता है, but वो सिर्फ क्या difference करेगा, यहाँ पर train की जगर वो open car कर देगा, या open train बोलेगा, तो train तो open होती नहीं है, तो car बोलेगा जो open होगी, बस इतना फर्क करता है, और answer change हो जाता है, यहाँ train की बात कर रहा है, कहने का मनलब resistance of air नहीं होगा, no resistance of air, बन्द train की बात कर रहा है, तो no resistance of air, तो हमारा option क्या होगा, if a wall is sitting in a train, which is moving at a constant velocity, through a wall, straight into the air, एक कोई लड़का यह train के अंदर बैटा है, कोई ball उच्छालता है, सीधे अपने उपर, the wall will, तो जो ball होगी, वो आगे गरेगी उसके, पीछे गरेगी, या fall into hand, या none उप दीज़, तो हमारा correct option क्या होगा, fall into hand, तो हमारा correct option होगा, fall into hand, बट अगर यहाँ पर वो car कहता, open car, open car कहता, तो फिर answer होता, fall behind him, तो answer होता, fall behind him, क्योंकि resistance of air लग जाता, इस बज़े से, answer change हो जाएगा, resistance of air लग जाएगा, इस बज़े से answer change हो जाएगा, तो इस तीज़ को ध्यान रखें, दो तरीके से question पूचा जाता है, and question number 22 देखते हैं, it is easier, to carry two buckets of water in one hand, each, ये आसान होता है, कि मतलब हम एक बाल्टी एक हात में, दूसरे बाल्टी दूसरे हात में, ले जाने में, मतलब दो बाल्टी एक एक हात में ले जाने में आसानी होती है, जबकि एक बाल्टी ले जाने में, then to carry only one in one hand, एक हात में एक वाल्टी ले जाने में से ज़्यादा आसान होता है कि दो वाल्टी एक एक हात में ले जाओ तो किस बज़े से आसान ही होती है weight of buckets are balanced क्यों जो weight होता है buckets का वो balanced हो जाता है ये नहीं है center of gravity falls within the body ये भी नहीं है resultant weight of bucket is zero resultant weight of bucket का zero हो जाता है ये भी नहीं है जो correct option होगा वो ये होगा center of gravity का फर्क पड़ता है ये main point है center of gravity की वज़े से ये सब होता है center of gravity and center of equilibrium fall within the field ये correct option होगा center of gravity and center of equilibrium fall within the field and question number next देखते है question number 23 vacuum cleaner work on the principle of pressure difference जो vacuum cleaner होता है वो pressure difference के principle पर बर्क करता है on the moon it will तो moon पर बर्क करेगा या नहीं करेगा work efficiently ऐसा होंदा क्या moon पर अच्छे तरीके से करेगा जितना earth पर करता है या not work at all या work with reduced efficiency कम efficiency के साथ बर्क करेगा या work with increased efficiency ज्यादा efficiency के साथ बर्क करेगा तो हमारा option correct होगा not work at all work ही नहीं करेगा moon पर क्योंकि pressure की बज़े से तो इस बज़े से the vacuum के लिए नो work on the principle of pressure difference on the moon it will not work at all and question number 24 तेखते हैं the characteristics of sound which distinguishes a female voice from a male voice तो किस तरह से पहचाना जाता है कि जो male voice है ये male voice है ये female voice है तो वो किस बज़े से पहचान पड़ती है मतलब वो pitch की बज़े से पहचान पड़ती है एक property होती है sound की जिस बज़े से distinguish किया जाता है कि ये male voice है ये female voice है and next question देखते है और एक question और बनता है कि vocal quotes कितने होते हैं जो main में होते हैं two होते है two परकार के vocal quotes होते है तो इस चीज़ को भी ध्यान रखे two vocal quotes होते है मतलब two vocal quotes होते है परकार तो छोड़ो two vocal quotes होते है and question number 25 तेखते हैं last question of this part the temperature which has the same reading on both कौन सा temperature होता है जिसका Fahrenheit और Celsius scale पे same होता है तो वो हमारा option correct होगा minus 40 degree पे जो Fahrenheit होता है और Celsius scale same दिखाते हैं same temperature so करते हैं तो ये question बहुत पूचा जाता है important question है तो guys ये थे 25 question part first के और मैं इसे आगे भी कराऊंगा 100 question कराना है तो guys अगर आपको ये video पसंद आई हो तो please इसे like कीजिए और अपने दोस्तों को share भी कीजिए and हो सके तो channel को subscribe करें और बने रहे हमारे channel के साथ and so thank you so much for watching this video करें। गुत्सक्रेडनल के लगा लगद्वार हेमारे . झाल झाल